नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। माननीय राज्यपाल श्री सी.पी. राधाकृष्णन ने कहा कि योग सदियों से किया जाता रहा है। इसकी जड़ें हमारी भारतीय विरासत में गहरी हैं और यह अब वैश्विक बन गई है तथा इसे दुनिया भर में लाखों लोगों ने अपनाया है। ये पूरे विश्व को भारत का एक अमूल्य उपहार है। राज्यपाल महोदय आज आईएमए रांची में Indian Yoga association Jharkhand state chapter द्वारा आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। राज्यपाल महोदय ने कहा कि योग केवल शारीरिक आसन या व्यायाम नहीं, यह एक समग्र जीवन शैली है जो हमें स्वस्थ जीवन जीने के लिए प्रेरित करता है, तनाव को कम करता है और विचारों में स्पष्टता लाता है। इसे भावी पीढ़ियों तक पहुंचाना हम सभी की जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने वैश्विक मंच पर योग को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उनके उल्लेखनीय पहल से संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया तथा इससे पूरे विश्व में योग के प्रति जागरूकता में वृद्धि हुई। राज्यपाल महोदय ने कहा कि हमारे देश में बहुत से लोग मधुमेह और उच्च रक्तचाप से पीड़ित हैं, जो अन्य बीमारियों को भी जन्म देती है। बदलते जीवन शैली के कारण युवाओं में विभिन्न व्याधियों देखने को मिल रही हैं। ऐसे में योग की महत्वपूर्ण भूमिका है। यह जीवन में अत्यंत लाभकारी है। उन्होंने सभी से योग को अपने दैनिक जीवन में शामिल करने का आह्वान किया। इसे अपनाकर लोग अपनी सेहत पर इसके गहन सकारात्मक प्रभाव का अनुभव कर सकते हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।